सोशल मीडिया के जरिए ब्लैकमेलिंग से परेशान होकर लो स्टूडेंट ने घर के कमरे में फांसी का फंदा लगाकर सुसाइड कर लिया। सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुँची और शव को जिला अस्पताल मोर्चरी में रखवाया। घटना बाड़मेर शहर के तन सिंह सर्किल के पास की है। पुलिस ने परिजनों की रिपोर्ट के आधार पर अज्ञात लोगों के खिलाफ जो है वो मामला दर्ज कर लिया है। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम करवाकर परिजनों को सुपुर्द करेगी। फिलहाल इस वक्त की मोबाइल स्क्रीन पर जो तस्वीर नजर आ रही है, ये तस्वीरें जो हैं बाड़मेर के जिला अस्पताल मोर्चरी की हैं। जिला अस्पताल मोर्चरी के अंदर आज जो है सुबह बाड़मेर के कोतवाली थाना क्षेत्र के तन सिंह सर्किल के पास में एक व्यक्ति ने जो है सोशल मीडिया के जरिए ब्लैकमेलिंग से परेशान होकर अपना अपनी जो है ई लीला समाप्त कर दी। दुखद तस्वीरें बाड़मेर के जिला अस्पताल मोर्ची से दिखा रहे हैं, जहां पर घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची और शव को वहाँ से उतारकर जिला अस्पताल की मोर्चे में रखवा दिया है। हम हमारे तमाम दर्शकों से इसी खबर के माध्यम से अपील करेंगे कि अगर आपके पास इस तरह का कोई भी कॉल आए तो आप सतर्क रहेगा, क्योंकि आपके पास अगर कोई फ्रॉड कॉल वगैरह आता है तो आप तुरंत प्रभाव से उसकी रिपोर्ट स्थानीय पुलिस थाने में दर्ज करवाएं, ना कि इस तरह का कदम उठाए। हम चाहेंगे हमारे तमाम दर्शक इस खबर को इसलिए शेयर करें ताकि और इस तरह से किसी भी व्यक्ति की जो है मौत नहीं हो जाए। हालांकि प्रदीप कुमार स्टूडेंट था, वक, वकालत की जो है वो तैयारी कर रहा था और लगातार प्रदीप के पास, हालांकि इनके परिवार के लोगों का कहना है पूरा मामला क्या है पुलिस जांच के बाद में ही पता चल पाएगा, लेकिन दुखद घटना आप देख पा रहे हैं बाड़मेर के जिला अस्पताल मोर्चे से हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर प्रदीप कुमार नाम के युवक ने फांसी का फंदा लगाकर सुसाइड कर लिया। सोशल मीडिया के जरिए ब्लैकमेलिंग से परेशान होकर प्रदीप कुमार ने जो है फांसी का फंदा अपने ही घर के अंदर फांसी का फंदा लगाकर अपनी आत्मलीला समाप्त कर दी। अब इस पूरे मामले को लेकर मौके पर पहुँची पुलिस का क्या कहना है, जरा आप आगे इस वीडियो में सुनिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।
ये तन सिंह सर्कल के पास की घटना है आज दिन की, और जो मृतक है वो प्रदीप और प्रिंस पुत्र अशोक कुमार 24 वर्ष है, निवासी तन सिंह सर्कल के पास बाड़मेर। ये अपने बाड़मेर न्यायालय में वकालत भी करते थे। आज इन्होंने घर में जो सुसाइड कर लिया था और अभी सब मोर्चरी में और सुनील कुमार इनके चाचा है, उन्होंने रिपोर्ट दी है कि सोशल मीडिया पर कुछ लोग सोशल मीडिया के माध्यम से मेरे भतीज को ब्लैकमेल कर रहे थे और कुछ वीडियो वगैरह वायरल करने की धमकी दे रहे थे, जिस पर क्षुब्ध होकर के उसने आत्महत्या कर ली। आत्महत्या से पहले चौबीस हज़ार पाँच सौ रुपये पेटीएम भी किसी अकाउंट में किए बताएं। तो प्रकरण रिपोर्ट पर प्रकरण दर्ज किया जा रहा है। प्रकरण दर्ज करके आगे अनुसंधान में जो भी मुलजिम बनेंगे उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
आम लोगों से क्या अपील है इस तरह के कॉल आमतौर पर देखे जाते हैं, हर बार कॉल आते हैं, ठगी के कॉल आते हैं।
मेरी आम जन से ये अपील है कि अननोन वीडियो कॉल, चाहे मैसेंजर पे हो, चाहे व्हाट्सएप पे हो, चाहे फेसबुक पे हो या किसी भी सोशल मीडिया के माध्यम से हो, वीडियो कॉल कतई नहीं उठाएं और अज्ञात लड़की की फेसबुक, इंस्टाग्राम या अन्य किसी माध्यम से जो भी कोई फ्रेंड रिक्वेस्ट आती है उसको भी एक्सेप्ट नहीं करें। जितने भी ये सोशल मीडिया के माध्यम से ये धमकाने वाली घटनाएं हुई है उसमें वीडियो कॉल आता है और वीडियो कॉल में अगले का फोटो जो चेहरा दिखता है उसका वीडियो बना करके ब्लैकमेल करने की घटनाएं होती रहती है।
प्रदीप कुमार के चाचा जी से अभी थोड़ी देर पहले बात हुई थी, उन्होंने बोला मैं बाहर था, पाँच दस मिनट या पंद्रह मिनट पहले मेरे पास कॉल आया था, मैंने कहा था मैं आ रहा हूँ, तब तक तो इन्होंने ये कदम उठा लिया।
हाँ, उन्होंने किसी को बताया नहीं, वकीलों को भी नहीं बताया था। यहाँ बाड़मेर शहर में उसके खूब सारे मित्र भी होंगे, लेकिन उनको किसी को बताया नहीं। बताते तो ये घटना होती नहीं।